कोई ऐसा यादगार चीज, कोई भौजी वाला कहानी?
भौजी वाला कहानी हमारे एक बार पैंट खुल गई रहे बाबू। एक्चुअली पहले हम बहुत रबड़ वाला हमनी के पैंट पहनी जा ना गाँव में, तो वो बीचवे से फाट गई रहे, पैंटवा बीचवे से फाट गई रहे। हम अंगना में गनी तो बिछलहर रहे, आ जब अंगना में गनी बिछलहर रहे ना तले गोड़वा हमार स्लिप कैलस आ दुनू साया खानी ऊपर हो गई। आ तीन गो भौजाई मिल के जौन हमर दुर्दशा कैली जा, आजो हमरा याद रहेला। तब से रबड़ वाला पैंट पहनल छोड़ देनी। हम कही, ओके थैंक यू।
कोई वो गाना गुनगुना दो भैया होली वाला।
दुई रुपया हो दुई रुपया, चोली रंगाई तुहर दुई रुपया हो, साया रंगाई पौने दुई रुपया, जो कि आज मुझे लगता है 25 दिन में 74 से 75 मिलियन हो गया है। तो ऐसे ही प्यार देते रहिए। मैं मुझे किसी के फर्क नहीं भाई, जितने लोगों को गाली देना है खूब शौक से दो। I am happy, इसलिए हैप्पी हूँ कि मुझे फर्क ही नहीं पड़ रहा है आजकल। अ- अ- इधर एक महीने से तो मैं इतना एंजॉय कर रहा हूँ ना, खूब मजा आ रहा है मुझे। इसलिए मजा आ रहा है कि यार इतने सारे लोग प्यार करते हैं मुझे। सर आपके बारे में जो स- कोई सोचता है वही बड़ी बात है। उसको अन्यथा अगर आप गाली ले लोगे, गाली समझ लोगे, तो मुझे लगता है कि वो आपके लिए दुश्मन हो जाएगा। उसको गाली मत समझो, उसको प्यार समझ लो तो वो भी अच्छा लगने लगेगा। तो हमारे नेचर, हमारे सोच जो होते हैं वो हमारे विचारधारा से मिलते हैं, और मैं ऐसा ही सोचता हूँ। किसको गाली देना है भाई, तो अपना बना लो, कोई दिक्कत नहीं है, मुझे कोई फर्क नहीं है। तो लव you all. इस चैनल के देखने वाले जितने भी लोग हैं सबको प्रणाम, और ऐसे ही होली की ढेर सारी शुभकामना। इस चैनल के जितने भी लोग हैं आप Subscribe करिए, प्यार दीजिए। और अभी मेरा ब्रेक हो गया है, अभी मैं खाना खाने जाऊंगा, इसलिए ऐसे ही होली की ढेर सारी शुभकामना आप सबको। जय हिंद, जय भारत, जय माँ सरस्वती, जय Bhojpuri.
लास्ट में लिट्टी चोखा के जो प्रोड्यूसर हैं व्यास के, उनके प्रदीप भैया के बारे में क्या कहना चाहेंगे? प्रदीप शर्मा जी के बारे में।
लिट्टी चोखा जो सिनेमा है वो भी एक आधारित अ, कहीं ना कहीं रियल सिनेमा है लिट्टी चोखा। और अ, मुझे लगता है कि उस सब उससे पहले सैयारा के लिए हमारा सिनेमा रिलीज होने वाला है। कमाल के सिनेमा है, उसमें भी एक आपको ऐसा मैसेज मिलेगा कि आप सोच नहीं सकते हैं। तो कहीं ना कहीं लिट्टी चोखा, प्रदीप शर्मा जी की बातें अलग है, निराले आदमी हैं। इनको कहिए कि भैया हमें अ, टैंकर की पानी चाहिए, हमें यहाँ बिछलहर करना है, यहाँ गड्ढा खुनवा देना है, वो आदमी एक बार भी नहीं बोलता कि नहीं, अगर सिनेमा के लिए बेहतर है तो आप करिए। तो मैं बड़ा खुश रहता हूँ प्रदीप भैया से। लव you प्रदीप भैया, दिल से प्रदीप शर्मा जी, दिल से प्र- प्रणाम आपको कि ऐसे ही प्यार Bhojpuri Cinema के लिए देते रहिए। लव you और
अगला कौन सा सिनेमा करने वाले हैं उनका?
प्रदीप शर्मा जी की मैं लगातार सात फिल्में साइन किया हूँ, हम्म, तो मुझे लगता है कि लगातार जब जब बनती रहेगी तब तब मैं आपको बताता रहूँगा कि क्या कर रहा हूँ।
Thank you.
Thank you, love you.
लग रहा है कुछ लोग अ, सोशल मीडिया पे कह रहे हैं कि आप जिन बच्चों को गोद लिए हैं उनकी फीस नहीं दी जा रही है, तो इस पे प्रणव भैया ने ऑलरेडी लाइव किया है, अखिलेश जी ने भी किया है, तो आपकी तरफ से क्या मैसेज है?
देखिए, मैं, मैं कितनों को गोद लिया हूँ और कितनों को क्या जाता है नहीं जाता है, ये मुझे पता है और मेरा ज़मीर जानता है। मुझे किसी को सफाई देने की ज़रूरत ही नहीं है कि कौन मेरे पीछे क्या गेम कर रहा है, नहीं कर रहा है। आज मैं जो पहल स्टार्ट किया, आज हर आदमी पहलो कर रहा है ना, गरीबों को खाना देना, कपड़ा देना, घर देना या गरीबों को गोद लेना। इससे खेसारी से पहले तो किसी स्टार ने नहीं की थी।
जी बिल्कुल सही बात है।
आज तक Bhojpuri इंडस्ट्री में पहला तो आदमी हूँ नहीं मैं, लेकिन मैंने स्टार्ट किया लोगों को दान करना, लोगों का हेल्प करना, लोगों के दुख में जाना, लोगों के दुख का हिस्सा बनना, तो आज सब लोग उस दुख का हिस्सा बन रहे हैं, तो मेरी तो जीत है ना।
जी। हम्म। जी।
अब लोगों को लगता है कि क्या है क्या नहीं, तो वहाँ उस वो स्कूल जानता है कि मैं क्या देता हूँ और वो मास्टर जानता है। हमें कहने का मतलब कि अगर ऐसे ही लोग बदनाम करते रहेंगे तो शायद मुझे नहीं लगता कि फिर दोबारा कोई हेल्प करने की कोशिश करेगा। मैं उन परिजनों से भी कहूँगा कि अगर आ, किसी को लगता है, ये बताइए आज उस लड़कों को मैंने सहारा दिया तभी तो ये विवाद हुआ, अगर मैं नहीं गया होता और मैं उस जगह का हिस्सा नहीं बना होता तो शायद ये विवाद भी नहीं होता।
जी। जी।
तो मैंने हेल्प करने की कोशिश की, लेकिन कुछ लोग हैं जो बड़े प्यारे लोग हैं, ऐसा नहीं कि वो भी अच्छे इंसान हैं। सबको मेरे तरफ से शुभकामना है कि उनको जितना बदनाम करने का लगता है वो मुझे करके दिखाएं। मुझे मेरे मुझे रोकने के लिए बहुत पावर चाहिए, क्योंकि मैं एक सच्चा इंसान हूँ और मैं हमेशा सच्चाई की तरफ रहता हूँ। छः महीना में अच्छी बताइए कि छः सात महीने से तो स्कूल ही बंद है, तो कहाँ फीस दूँ मैं?
जी।
ऐसे रोड पे फेंकते रहूँ फीस?
नहीं, बिल्कुल सही बात
फीस तो आज आठ सात आठ महीने से स्कूल हर जगह बंद है, तो कहीं ना कहीं हम रोड पे फीस फेंकते तो नहीं रहेंगे ना।
है। जी। जी।
मेरा मानना जिनको जो बोलना है बोलें, जिनको काम नहीं है सर वो क्या करेगा, कोई तो काम कर रहा है। आज बताइए कि मेरे पीछे कोई बोल रहा है तो बुरा कैसे है? बशर्ते ठीक है उसका काम है बोलना, मैं अपने चीज़ों को ऐसा थोड़ी है जो उसके कहने से मैं किसी को हेल्प करना बंद कर दूंगा। जितना जित, लोगों को बोलता है, कम से कम ये देख कर लोग आज दान तो करने लगे, नहीं तो कोई दान तक नहीं करता था।
हम्म।
कलाकार को किसी पब्लिक से लेना देना ही नहीं होता था सर।
हम्म। जिस तरीके से आप बाढ़ पीड़ितों को मदद करते हैं, ठंडी में कंबल बांटते हैं, और तो उन लोगों के लिए क्या मैसेज जो गलत तरीके से आपको प्रमोट करते हैं, एक तरीके से बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं?
अच्छा ये बताइए, गलत तरीके से प्रमोट करने वाले तो एक ही दो लोग होंगे, लेकिन मुझे प्यार करने वाले करोड़ों में हैं।
जी। जी।
तो मैं उन दो लोगों के बातों को लेकर मैं करोड़ों का हेल्प करना बंद कर दूं, ये तो मेरे नेचर में नहीं है कि दो लोग, देखिए हाथी हूं मैं और मैं चलूंगा और मुझे कोई रोक ही नहीं सकता।
जी।
बाकी जो भौंकने वाले हैं भौंके, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता।
हम्म।
इसलिए फर्क नहीं पड़ता क्योंकि मैं उनके लिए सोचता ही नहीं, मैं सोचता उनके लिए हूं जिन्होंने मुझे मोहब्बत देकर यहाँ तक बढ़ाया है।
हम्म।
तो मैं चंद चीज़ों के लिए जो मेरे बारे में क्या बोल रहा है, मैं तो सर न्यूज ही नहीं देखता, मैं फेसबुक तक नहीं चलाता। कुछ लोगों ने मेरा नंबर वायरल कर दिया, मेरा नंबर वायरल कर दिया तो मैं नंबर ही वो नंबर ही दूसरे मोबाइल में डाल के उस मोबाइल को बंद कर दिया। दूसरा नंबर से आज सबके वहाँ जिसका नंबर सेव है मेरे पास आता है जाता है, जिससे मुझे बात करनी है वो मुझे पता है जी किससे मुझे बात करनी है। तो जितना नंबर वायरल करना है भाई तुम लोग कर दो, मुझे कोई फर्क ही नहीं पड़ता। मैं अपने काम में इतना बिजी होता हूँ कि चौबीस घंटा मोबाइल लेके तो बैठता नहीं हूँ, और मेरा काम देखने वाला कोई और है। तो जिनको ज़रूरत है खेसारी की वो अपने आप वो संपर्क वहाँ करेंगे। सोनू जी हैं, विवेक जी हैं, तो सारे लोगों से मिल के काम तो हमारा हो ही रहा है। किसी के नंबर वायरल करने से मेरा काम बंद थोड़ी होने वाला है और मैं परेशान थोड़ी होने वाला हूँ, नहीं होने वाला हूँ। इसलिए नहीं होने वाला हूँ कि मैं एक दो तीन चार पाँच लोगों के बोलने से मेरी जीवन तो नहीं चलती है। मुझे मोहब्बत देने वाले करोड़ों में हैं, पांच लोग भौंकने वाले हैं, तो उससे क्या फर्क पड़ता है? भौंकने दीजिए, कौन मेरे बारे में क्या बोलता है मुझे फर्क ही नहीं पड़ता। क्योंकि मैं अब छोटी छोटी चीज़ों पे फर्क डालना शुरू करूंगा तो मेरा पोजीशन अब वो नहीं है कि मैं छोटी छोटी बातों को लेकर किसी से लड़ जाऊं, किसी से झगड़ जाऊं। और मैं हेल्प जो करने वाली चीज़ें हैं, मैं किसको क्या देता हूँ नहीं देता हूँ ये मेरा ज़मीर जानता है और मैं जानता हूँ, मेरे अपने जो लोग हैं वो जानते हैं। और इनके कहने से, किसी के कहने से मेरी ज़मीर को कोई असर नहीं पड़ने वाला है। जितना बदनाम करना है कोई कर दे। सब सीता इतनी बड़ी, हमारी रामायण की सबसे बड़ी अनमोल रतन सीता थी, उन पे भी आचरण लगाने वाले लगाए ना, ऐसा तो नहीं।
जी।
तो जब भगवान को किसी ने नहीं छोड़ा, भगवान को भी दोषी बना दिया, तो हम तो इंसान हैं और ऐसे क्षुद्र लोग आएंगे आपके जीवन में, ऐसा नहीं है कि नहीं आएंगे। ऐसे भौंकने वाले हजारों आपके आएंगे, लेकिन आपका रास्ता कुछ अलग है। आप अपने रास्तों को मत छोड़िए, इनको भौंकने दीजिए, जितना भौंकना है ये भौंकेंगे, शांत हो जाएंगे। मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूं कि मैं सीधा आदमी हूं, किसी और के लिए भौंकेंगे तो अपने आप आदत बनी रहेगी तो अच्छी रहेगी ना। मैं तो बिगाड़ता हूँ, मैं आदतों में लाता हूँ। नहीं बोलने का कारण मेरा यही है कि आप बोलो, मैं नहीं बोलूँगा। मैं नहीं बोलूँगा तो शायद ये अगर आपके नेचर में चीज़ें रहेगी तो आप किसी को ऐसा ही बोलोगे, तो हर आदमी खेसारी तो नहीं है। तो फिर आपका अपना खुद ही समझ में आ जाएगा कि आप किस लेवल के हो और क्या हो। तो चंद लोगों की बातों के लिए मुझे प्रेशर नहीं रहता है। मैं बड़ा मस्त मौला आदमी हूँ। हमारा जो जीवन बना, हम विवादे में रही ले भाई, हम विवादे में रही ले। रीजन ये बाजे, जब आप अच्छा करिएगा भाई तो आपको झेलना पड़ेगा, ये दिमाग में रख लीजिए। आप जब अच्छा करिएगा, पत्थर साधुओं पे चलता है सर, क्रिमिनल पे किसी की औकात नहीं है पत्थर चलाने की।
जी।
क्रिमिनल पे पत्थर नहीं चलता है, पत्थर साधु पे चलता है। क्योंकि लोगों को लगता है कि वो ढोंगी है, क्योंकि वो भगवान से जुड़ा हुआ है। तो मेरे भगवान मेरी जनता है और मैं उन जनता से जुड़ा हूं। इनको लगता है कि मैं नाटक करता हूं, तो अच्छी बात है, तुम भी नाटक करके अपना नाम कर लो यार। तुम भी नाटक करोगे तो उस नाटक के बदौलत कम से कम दो चार दस लोगों का भला तो हो जाएगा। तो तुम भी नाटक करो, और वो नाटक शुरू हो गया है। अब सब लोग भाई सामग्री बांटना शुरू कर दिए हैं आज के डेट में, सब लोग बाढ़ पीड़ितों के पास जाना शुरू कर दिए हैं, सब लोग गरीबों का दान करना शुरू कर दिए हैं। तो गोद लेने की भी प्रक्रिया होती है।
गोद लेने की भी प्रक्रिया चालू है।
कुछ लोग तो ऐसे भी हैं कि जो मुझे गाली देता है उसी को गोद ले लेते हैं। अब उनको क्या कहिएगा, भाई अगर हाँ हैं यहाँ धरती पे बहुत सारे लोग हैं, हमारे इंडस्ट्री के ही लोग हैं, जो जो मुझे गाली देगा वो उनके गोद में जा सकता है भाई, तो वो खुद ही उनको गोद लेता है। तो मैं गरीबों को गोद लेता हूँ, मैं असहाय लोगों को गोद लेता हूँ। कुछ लोग हैं जो खेसारी को तुम गाली दे दो मेरे गोद में बैठ जाओ, तो ठीक है ना, अच्छी बात है भाई, किसी को गोद ले रहा है ना आदमी, कम से कम वो विचारधारा तो दिमाग में आया कि आप किसी को गोद ले रहे हो, भले वो नाजायज करता है लेकिन आप गोद में तो ले रहे हो।
हम्म,
तो यहाँ पत्थर साधु पे ही चलता है, कोई क्रिमिनल पे नहीं चलता है। तो अच्छा बात है ना कि मैं उस विचारधारा में हूँ, कम से कम सर कुछ तो कर रहा है वो मेरे लिए, अपना काम छोड़ के।
हम्म,
आप इसको आदमी को जो भी मेरे बारे में जो भी बोलता है उसको तो पूजना चाहिए, मुझे उस, उसको तो पूजना चाहिए। इसलिए पूजना चाहिए कि जो आदमी अपना काम धंधा छोड़ के, अपना करियर छोड़ के, सब कुछ छोड़ के और मेरे बारे में सोच रहा है, ये कितनी बड़ी बात है सर।
जी।
तो ये दुनिया है और ये दुनिया बोलेगी, और दुनिया पूरी दुनिया नहीं बोलेगी। कुछ लोग हैं जो अच्छे इंसान हैं, इन दुनिया से सबसे अलग हैं वो, उनके विचारधारा में मैं नहीं आता, तो शायद वो मेरे बारे में जो भी बोलना है बोलेंगे, अच्छी बात है, कहाँ बुरा है। मैं किसी की बातों को बुरा मानता ही नहीं, सबको समय बता देता है सर, ये बताने की मुझे ज़रूरत नहीं है। आज नहीं तो कल वो समय आएगा ये भी कि मुझे लगता है कि हाँ वो समय ज़रूर आएगा जब वो उस जगह पे खेसारी नहीं कोई और होगा, और वो विधि जो मेरे साथ हो रही है वही विधि उसके साथ होगी, तो शायद वो खेसारी बन के नहीं कुछ और बन के उनका हिसाब करेगा। इसीलिए मैं चुप रहता हूँ कि भाई आदतें अपने दिमाग में रखो, आज नहीं तो कल फिर किसी के लिए तुम बोलोगे और वही चीज़ें तुम्हारे साथ होगी।
अच्छा भैया हो, होली आ।
प्रयागराज में आशिकी स्टार्ट शूटिंग स्टार्ट हो चुकी है, क्या कहना चाहेंगे पहले तो?
सबसे पहले इन चैनल के देखने वाले जितने भी श्रोता हैं सबको पैर छू कर प्रणाम कर रहा हूँ। बड़ा मज़ा आ रहा है कि सबसे बड़ी चीज़ है कि प्रयागराज जो जगह है वो आस्था का परिकाष्ठा है। कहीं ना कहीं यहाँ जिधर जाइए उधर आपको एक मंदिर मिलेगी। तो हमारे लिए बड़ा, हम जब भी निकलते हैं तो कम से कम दस मंदिर सामने होती है और भगवान का दर्शन करते हुए निकलते हैं। और आशिकी को एक आस्था के जगह पे ही हमें बनाना था और हमने कोशिश भी की और आज वो संपूर्ण रूप से अच्छा हो भी रहा है। और हमारे पराग पाटिल जिसके डायरेक्टर हैं, आम्रपाली दुबे जी हीरोइन है और हम हीरो हैं, और हमारे प्रदीप शर्मा जी जो हैं वो प्रोड्यूसर हैं। तो बड़ा मज़ा आ रहा है, सबका योगदान मिल रहा है और बड़ी खूबसूरत सिनेमा बन रही है।
फिल्म में आम्रपाली दुबे को लिया गया, पहली अ, पहले दो गाने उनके साथ आपके थे, एज ए लीड फिल्म में आप कर रहे हैं, तो क्या कहना चाहेंगे आम्रपाली?
देखिए, आम्रपाली जी के साथ मेरा बहुत पहले सिनेमा हो गया होता। मुझे लगता है कि राजा बाबू सिनेमा जो बनी थी उसका हीरो पहले मैं ही था, लेकिन टाइमिंग उनकी मिली नहीं, उनका डेट हुआ नहीं, तब तक मेरी डेट कहीं लड़ गई, लड़ गई तो मैं कहीं ना कहीं मैं बोला कि सर आप आगे कर लीजिएगा, तो उस सिनेमा का हिस्सा मैं नहीं बनाने, तो शायद मुझे लगता है कि बहुत पहले ही आम्रपाली जी का और मेरा जोड़ी आया होता, लेकिन फिर उसके बाद सुजनी बनी नहीं हम दोनों की, तो ये होता है ना कि समय से पहले भाग्य से ज़्यादा किसी को कुछ नहीं मिलता है, तो शायद अभी ही समय था आशिकी के लिए और वो समय मिला आम्रपाली जी का और चीज़ें हो रही है और बड़ा खूबसूरत सिनेमा बन रहा है, क्योंकि आम्रपाली जी अद्भुत एक्ट्रेस हैं और इनके साथ काम करने का एक सबसे बड़ा मज़ा ये है कि वन टेक चीज़ें होती है और बड़ा मज़ा आता है। और जब कोई परफॉर्मर आपके सामने होता है ना, तो खुद को इंसान हंड्रेड परसेंट नहीं हंड्रेड एंड टेन परसेंट देने की कोशिश करता है। तो सामने वाला जब हंड्रेड कर रहा है ना, तो कोशिश करता है आदमी हंड्रेड टेन परसेंट हम करें, तो वो मज़ा आता है। तो कुछ करने की इच्छा होती है और फिर वो चीज़ें बड़ी होने लगती है। हमारा डायरेक्टर अगर इतना सोचा है तो हम उसको अपने परफॉर्म से इतना बड़ा कर देते हैं चीज़ों को, तो वो बड़ा बेहतर होता है। तो अगर समझदार एक्टर आपके सामने खड़ा है तो ऑब्वियसली चीज़ें अच्छी होगी।
पहले खे, आपके साथ काजल राघवानी की चर्चा थी आज की के लिए, लेकिन अब भी
नहीं नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं था, कोई साइन ही नहीं हुआ था। आ, सब चीज़ें अपने लेवल पे थी, क्योंकि हमारी कहानी फाइनल नहीं हुई थी और चीज़ें था तो शायद उनका भी कहीं सिनेमा था, उनका भी डेट का पंगा था और मेरा डेट इधर था उनका और उनके पास डेट शायद नहीं था। तो फिर हम लोगों ने आम्रपाली जी को साइन किया, शायद हमारे प्रोड्यूसर का जो इच्छा था और डायरेक्टर का भी इच्छा था कि एक हमें जो करेक्टर है उसमें एक छोट जाति का करेक्टर है और उसमें फिट बैठना भी चाहिए। सिनेमा के हिसाब से करेक्टर होता है तो शायद चीज़ें वो लोगों को अच्छी लगती है और ये बेहतर सिनेमा होगा।
आज की किस प्रकार की फिल्म होगी?
देखिए, कहीं ना कहीं एक जातिवाद जो सबको घेर के रखा है और वो चीज़ें जब सिनेमा आएगी तो हम बताएंगे रंजन भी आपको, क्योंकि वो एक अलग लेवल का आशिकी है। आशिकी दीवानगी ऐसी है, मुझे लगता है कि ऐसी दीवानगी किसी आशिकी में आपको नहीं मिली होगी। जो जितने भी हिंदी में आशिकी बनी है उस सारे आशिकी से ऊपर ये सिनेमा है, क्योंकि प्यार का मतलब ये नहीं कि किसी लड़की के लिए हम जान दे दें और जान ले लें। प्यार का मतलब ये होता है कि एक समाज को भी आईना मिले और उस प्यार के बदौलत सिर्फ उसी को नहीं सबको सम्मान मिले। तो ये एक सिनेमा है कि समाज को भी एक, एक सम्मान की तरफ ये सिनेमा लेकर जाएगा और एक अपने जिससे वो प्यार करता है उसको भी लेकर जाएगा।
अच्छा खेसारी जी, एक बात बताइए कि Bhojpuri फिल्मों के इस दौर में 20 साल, तकरीबन 20 साल हो गए, लेकिन वो आज तक स्थापित नहीं हो पाया।
हम्म।
जैसे साउथ की इंडस्ट्री स्थापित है, बंगाल की इंडस्ट्री स्थापित है, आज मराठी फिल्मों की स्थापित हो गई, तो क्या कारण है कि हम लोगों की इंडस्ट्री स्थापित नहीं हो पा रही है?
सबसे बड़ी चीज़ जानते हैं क्या है, उसमें कोई दोषी नहीं है और सब दोषी हैं। हमारे कहने का मतलब कि हमारी संख्या तो ज़्यादा है, बट हम रिस्क लेना नहीं चाहते। हमारे पास मल्टीप्लेक्स नहीं है, हमारे सिनेमा को बढ़ावा नहीं मिलता है। दूसरी चीज़ कि हम अच्छी कहानियों पे काम नहीं करते। ऐसा नहीं है रंजन भैया, आप देखिएगा हमारी कई सारी मूवियाँ आई है, मेहंदी लगा के रखना, संघर्ष, आपके बागी, मैंने बहुत ऐसी सारी चीज़, साजन चले ससुराल, जान तेरे नाम, मैंने लहू के दो रंग से लेकर मैंने जितनी भी कई सारी फिल्में कुल्ली, तो जब कहानी पे काम होती है तो हमारी ऑडियंस हमें वो मोहब्बत देती है। बट हमें सिर्फ काम ही करना है, हमें कहानी पे वर्क नहीं करना है, तो फिर कोई मतलब नहीं है। हमारा एक जगह जो है वो मुझे लगता है कि साउथ से भी ऊपर होनी चाहिए, लेकिन आज इंडस्ट्री साउथ ऊपर इसलिए है क्योंकि वो सौ करोड़ लगाना जानते हैं। तो जब वो सौ करोड़ लगाना जानेंगे तो शायद वो डेढ़ सौ करोड़ कमाना भी जानते हैं। तो जब हम लगाएंगे ही नहीं तो हम कमाएंगे क्या? और हमारे यहाँ पंद्रह दिन में जब कहानी बन जाएगी तो सर कहाँ से वो अच्छी बन पाएगी? उसके लिए पंद्रह महीना लगाना पड़ेगा आपको कहानी पे, आपको मैं कहीं ना कहीं गाने पे। यहाँ तो सिर्फ हीरो का डेट मिला, भाई कुछ भी कर देना है, तो वो चीज़ें होगी तो सब शायद मुझे लगता है कि सबके लिए नुकसानदायक है। तो मैं आज की डेट में खुद ही कोशिश करता हूँ, खुद ही सोचता भी हूँ, और कहीं ना कहीं हमारी सोच कामयाब भी होती है। तो मुझे लगता है कि सोचने की ज़रूरत है और हर डायरेक्टर को सोचने की ज़रूरत है कि अगर वो कहानी अच्छा लिखेगा, कहानी कुछ नई ताज़ा होगी, उससे समाज को अगर कुछ मिलेगा तो शायद हमारी भी कहानी, हमारी भी सिनेमा बड़े लेवल तक पहुंचेगी। और मैं इसमें नेताओं को भी दोष नहीं दे, इसलिए नहीं दे सकता कि अगर आप उस लेवल के सिनेमा बनाएंगे, जैसे कि मेरी मेहंदी थ्री अभी रिलीज हुई तो कई मल्टीप्लेक्स में लगी और बड़े अच्छे रिस्पॉन्स रहे उसके। तो मुझे लगता है कि अगर अच्छी सिनेमा हम बनाएंगे तो उसका भी भविष्य बनेगा और आज नहीं तो कल हमारी समाज उसको देखेगी। तो कहीं ना कहीं फैक्टर हर आदमी है, उसमें मैं भी फैक्टर हूँ, डायरेक्टर भी फैक्टर है, प्रोड्यूसर भी फैक्टर है, डिस्ट्रीब्यूटर भी फैक्टर है और सरकार भी फैक्टर है। इसमें ऑडियंस का एक परसेंट का दोष नहीं है। अगर हम जो हिसाब की चीज़ें देंगे, मुझे लगता है उसी हिसाब से ऑडियंस हमें प्यार देगी।
अच्छा, पहले Bhojpuri फिल्मों का सबसे बड़ा मार्केट Bihar है, उसके बाद उत्तर प्रदेश है। तो पहले शूटिंग होती थी मुंबई में, फिर गुजरात में, अब ज़्यादातर शूटिंग हो रही है यूपी में। Bihar में क्यों नहीं हो रही है?
देखिए, Bihar में नहीं होने के कारण व्यवस्था व्यवस्था वो Bihar में नहीं मिल पा रहा है। और सब्सिडी मान के चलिए कि जो लोग हैं कि कुछ सब्सिडी से सरकार का हेल्प मिल जाता है तो उनका शूटिंग का खर्चा, जो होटल का खर्चा, जो वहाँ पे बिल पे कर रहे हैं, आज यहाँ खाने का खर्चा, होटल का खर्चा, गाड़ी का खर्चा, तेल का खर्चा, क्रेन का खर्चा, माने जो चीज़ें खर्चा होता है तो कहीं ना कहीं सरकार उसको हेल्प कर देता है। तो सब्सिडी का जो जरिया है यूपी सरकार का, वो काबिलियत तारीफ़ है और इसके लिए मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ इस सरकार को जिन्होंने सब्सिडी का दौर चलाया और हर आदमी आज सब कहीं ना कहीं कुछ जो फिल्में टूटती थी, जो प्रोड्यूसर बर्बाद हो जाते थे, तो कहीं ना कहीं सब्सिडी के आसरा से लोगों को बच बचे ना बचे लेकिन वो बर्बाद नहीं हो पाते हैं, तो फिर आगे हिम्मत करके वो चीज़ें बनाते हैं। अगर Bihar में भी सब्सिडी का अगर दौर चल गया तो शायद मुझे लगता है कि Bihar में भी सारे लोग शूट करेंगे। अगर वो व्यवस्था उस टाइप की हो गई तो शायद क्यों नहीं Bihar में शूटिंग होगी।
सर।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.